बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री मायावती बुधवार को अपना चौसठवां जन्मदिन कल्याणकारी दिवस के रूप में मना रही हैं। इस दौरान मॉल एवेन्यू स्थित पार्टी के प्रदेश मुख्यालय में पत्रकारों से बातचीत में उन्होंने भाजपा की केंद्र सरकार पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने कहा कि देश की स्थिति कांग्रेस काल से भी ज्यादा खराब हो गई है, भाजपा उससे भी दो कदम आगे है। देश की अर्थव्यवस्था खराब हो गई है, चारों तरफ तनाव और भय का माहौल है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बसपा मुखिया मायावती ने सबसे पहले कांशीराम को याद किया और पार्टी कार्यकर्ताओं से जन कल्याणकारी दिवस के रूप में अपना जन्मदिन मनाने का आह्वान किया। उन्होंने कहा कि भाजपा कांग्रेस की आलोचना छोड़कर देश हित और गरीबी हटाने का कार्य करे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। उन्होंने कहा कि नागरिकता संशोधन कानून उन सभी समुदाय के लोगों पर लागू होना चाहिए जिन पर जुल्म और ज्यादती हुई है। बसपा सुप्रीमो ने कहा कि सरकार की गलत नीतियों के कारण देश भर में अशांति और कानून व्यवस्था बिगड़ गई है, जो राष्ट्रीय चिंता का विषय है। भाजपा सरकार अगर कांग्रेस के रास्तों पर चलती रही तो धीरे धीरे अन्य राज्यों की सत्ता भी उसके हाथ से चली जाएगी। एक बार फिर से नववर्ष की बधाई देते हुए उन्होंने कहा कि हर वर्ष की तरह बी एस पी के लोग विभिन्न स्तर पर हमारे संत, गुरुओं, महात्मा सर्वजन हिताय और सर्वजन सुखाय के रूप में मनाते हैं। गरीब अति जरूरतमंद लोगों की मदद भी करते हैं। मेरा जन्मदिन मनाने के लिए शुभचिंतकों और कार्यकर्ताओं को धन्यवाद देती हूं। इस दौरान मायावती ने बसपा की ब्लू बुक मेरे संघर्षमय जीवन और बी एस पी मूवमेंट का सफरनामा भाग पंद्रह और इसके अंग्रेजी संस्करण का विमोचन भी किया। इसके बाद मायावती दिल्ली के लिए यहां से रवाना हो गई।
कांग्रेस, बी जे पी व अन्य पार्टियों की तरह कोई भी लीपा पोती आदि नहीं करती है। इन्हीं जरूरी बातों के साथ ही अब मैं पिछले वर्ष की तरह इस वर्ष भी आज के ही खास दिन के मौके पर अपनी पुस्तक के हिंदी व अंग्रेजी संस्करण का विमोचन भी करती हूँ।
रजनी छवि, Janmat News, लखनऊ।